आज का हमारा जो वीडियो है डेडिकेटेड है hydrocarbon 2009 के सारे क्वेश्चंस के लिए। ओके, तो देखते हैं क्या क्या क्वेश्चंस है 2019 में जो हाइड्रोकार्बन्स के पूछे गए थे। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। B R two M E O H के साथ रिएक्शन कराया गया। तो पहले मैं आपको बी आर टू और एम ई एच का कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। ये एल्कीन का एक फेमस रिएक्शन है, ठीक है। पहले मैं एक एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। C S three C H double bond C H two, ये हमारे पास एक एल्कीन है। इसका जो बताया जाता है एक्चुअल कॉन्सेप्ट है B R two C C L four का रिएक्शन वेल नोन है। अब इसमें क्या होता है मैकेनिज्म, ये बहुत ज़रूरी है। इसमें पहला step C H three C H double bond C H two और ये है बी आर एंड बी आर. इस पे नेगेटिव आएगा, ये इस पे अटैक करेगा और बी आर भाग जाता है। ऐसा होने के बाद इसमें जो फॉर्म होता है सी एच पॉजिटिव, क्योंकि यहाँ से ये बॉन्ड टूटा है तो इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव आएगा, और C H two B R plus B R minus, और ये जो इलेक्ट्रॉन है फिर ये इसको डोनेट करता है और यहाँ पे इसके बाद एक इंटरमीडिएट फॉर्म होता है। यहाँ तक स्टेप कॉमन है, चाहे कुछ भी हो, बी आर टू आएगा तो ये बनेगा ही बनेगा। अब उसके बाद बारी आती है नेगेटिव आयन की, बी आर नेगेटिव. अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे ये नॉन पोलर सॉल्वेंट है C C L four non polar, जो कि कोई आयंस नहीं देगा, नॉन पोलर। इसमें क्या क्या आते हैं, सी सी एल फोर आता है, सी एस टू आता है, ई टी सी। इसमें कोई आयंस नहीं मिलना है, तो जब कोई आयंस ही नहीं है तो फिर बी आर माइनस का कोई कॉम्पिटिटर नहीं है, और जब बी आर माइनस का कोई कॉम्पिटिटर नहीं है तो बी आर माइनस का यहाँ पे अटैक होगा, ठीक है, ये इस पे अटैक करेगा और ये ओपन हो जाएगा। तो बी आर बी आर का अटैचमेंट होकर इसमें ये प्रोडक्ट आता है C S three C H C H two और ये बी आर और ये बी आर अटैच हो गया। तो बी आर बी आर का हम एडिशन कराते हैं। अब देखो, अगर यहाँ पे हम पोलर ले लेते हैं, पोलर सॉल्वेंट हमारे पास है लाइक वाटर, एल्कोहल, जो कि अभी प्रेजेंट केस लिया हुआ है, एम ई ओ एच मैं ही ले ही लेता हूँ, ठीक है। तो इस केस में अगर आप वाटर लोगे तो इसका एक कॉम्पिटिटर आ जाएगा O H minus, methyl alcohol लोगे तो इसका एक कॉम्पिटिटर आ जाएगा ओ एम ई, तो ये सारे इसके कॉम्पिटिटर आ जाएंगे। और सिंस ये सॉल्वेंट है तो सॉल्वेंट की क्वांटिटी बहुत लार्ज होती है, तो मेजर प्रोडक्ट इस स्टेप के थ्रू नहीं फॉर्म होगा, मेजर प्रोडक्ट इनके थ्रू फॉर्म होगा जो सॉल्वेंट से आ रहे हैं, चाहे ये हो या ये हो। ओके, तो उस केस में यहाँ पे डिफरेंस आएगा और यहाँ पे इनकी जगह ओ एम ई अटैच हो जाएगा। यानी जो प्रेजेंट केस है, ठीक है, इसमें कहानी यही बननी है, ठीक है। यानी ये रहा एल्कीन, पहले तो हमें टारगेट करना है, ये रिएक्शन एल्कीन का होता है, तो ये रहा alkene, this is the alkene part, तो इस पे रिएक्शन होगा। उसके बाद आप इसको ब्रेक करके देखो कि पॉजिटिव किस पे और नेगेटिव किस पे आएगा, ठीक है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये डिजर्व करता है आईआईटी के बराबर का क्वेश्चन, जिसको कि मेंस में पूछा गया है।
ये रहा सी एच थ्री और ये डबल बॉन्ड ओ है। मैं पूरा अच्छे से एक बार समझा देता हूँ, डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे ये कंपाउंड है। अब आप सोचो कि यहाँ पे अगर हम पॉजिटिव देंगे और यहाँ पे नेगेटिव तो क्या स्टेबल होगा? नहीं, ये हाईली अनस्टेबल होगा क्योंकि यहाँ कोई रेजोनेंस नहीं होगा। क्योंकि अगर आपने यहाँ पे गलती से भी रेजोनेंस करा दिया तो ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव आएगा और oxygen being electronegative species positive hold नहीं कर सकता है, इसीलिए इस ढंग से तो डिसोसिएशन होगा नहीं। तो व्हाट एल्स, तो आप कहोगे सर उल्टा करके देखते हैं, तो चलो मैं उल्टा करके देखता हूँ इसमें क्या होगा। ये O, ये रहा सी एच थ्री और ये रहा डबल बॉन्ड ओ और ये रहा डबल बॉन्ड ओ और ये इधर है, इस पे आएगा माइनस, इस पे आएगा प्लस। अब हो जाएगा क्योंकि ये माइनस आराम से रेजोनेंस में जा सकता है क्योंकि ऑक्सीजन कैन होल्ड नेगेटिव। अब आप स्टार्ट करो, ठीक है, कहानी वही है। अटैचमेंट किसका होना है, बी आर प्लस का। ये देखो ये प्लस था ना बी आर, तो बी आर प्लस का एंड ओ एम ई इसके ऊपर माइनस था, यानी बी आर प्लस जो बी आर टू से आएगा, बी आर टू से एक बी आर प्लस जो इससे लगा हुआ रहेगा और बी आर माइनस अब बाहर रहेगा। बी आर माइनस भी अटैक करना चाह रहा है लेकिन सॉल्वेंट से कॉम्पिटिटर आ गया, तो इसलिए एक बी आर प्लस होगा और सॉल्वेंट का कॉम्पिटिटर एम ई ओ माइनस, बस माइनस को प्लस पे बैठा दो और प्लस को माइनस पे बैठा दो और देख लो कि कौन सा प्रोडक्ट इस केस में आ रहा है। तो इस केस में आ रहा है ये प्रोडक्ट, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट। तो ये मैंने इसका पूरा कॉन्सेप्ट कवर कर दिया। तो ध्यान रखना कॉम्बिनेशन ये है, फिर से एक बार मैं रिकैप करा देता हूँ। अगर B are to non polar कोई भी सॉल्वेंट हुआ तो addition B R and B R का होगा, ओके। और अगर मान लो बी आर टू के साथ आप पानी ले लेते हो तो यही जो मैंने ऊपर तरीका समझाया, एक तो बी आर आएगा ही आएगा, लेकिन कॉम्पिटिटर आने की वजह से फिर ओ एच माइनस आ जाएगा, B R plus and O H minus का अटैचमेंट होगा। यहाँ पे भी ऐसे आप लिख सकते हो। और ये मार्कोनिकॉव अटैचमेंट होगा, यानी प्लस और माइनस की स्टेबिलिटी के बेसिस पे। और यही चीज अगर आप पानी की जगह कोई अल्कोहल ले लो तो फिर बदल जाएगा, बी आर प्लस तो कॉमन है तीनों में ही, बट सॉल्वेंट से यहाँ पे आर ओ नेगेटिव आएगा तो आर ओ नेगेटिव का आपको अटैचमेंट कराना होगा। तो यही की कॉन्सेप्ट है जिसके बेसिस पे इस क्वेश्चन को हमने किया है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेकेंड क्वेश्चन है the major product of the following reaction. देखो ये क्लियर है, ऐसा केस सिंपल सा है कि एच सी एल का रोल है इस एल्कीन पे कार्बोकेटाइन बनाना, ठीक है, नहीं कार्बोकेटाइन नहीं, एच सी एल का एडिशन हो जाएगा क्योंकि A L C L three दिया हुआ है, A L C L three C L को हटा के कार्बोकेटाइन फॉर्म करेगा। यानी सबसे पहला तो एल्कीन में एडिशन कराना है एच सी एल का, और हमें पता है, मैं रिकॉल कराता हूँ कॉन्सेप्ट क्या होता है, मार्कोनिकॉव एडिशन होता है एच सी एल का, यानी H प्लस और सी एल माइनस में मार्कोनिकॉव कहता है कि हाइड्रोजन को उस पर भेजो जहां पे ज्यादा हाइड्रोजन है, तो इस कार्बन पे दो हाइड्रोजन, इस पे एक हाइड्रोजन, तो इसीलिए इसके ऊपर हाइड्रोजन जाएगा और इसके ऊपर Cl जाएगा। डायरेक्ट करना चाहते हो तो, वैसे बेस्ट होता है कि कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी से हम करें।
तो ये C S three C H plus and ये सी एस थ्री आ गया और इसी के ऊपर सी एल माइनस का अटैक हो जाएगा। ये हुआ कहानी, कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब इस केस में सबसे पहले तो हम यहाँ मार्कोनिकॉव एडिशन करा देते हैं। तो मार्कोनिकॉव जैसे ही आप एडिशन इस पोजीशन पे कराओगे तो ये आ जाएगा, यहाँ पे है ओ एच दिस एक दो तीन और ये रहा और इस पे लग गया सी एल, ये बन गया। ऊपर की तरफ मैं लगा सकता था, घूम के अटैक करना है इसीलिए तो मैंने इसके ऊपर एच लगाया और इसके ऊपर सी एल लगा दिया। अब इसके बाद A L C L three यहाँ प्रेजेंट है, तो A L C L three क्या करेगा, ये इसके ऊपर अटैक करेगा बीइंग अ लुईस एसिड और यहाँ पे कार्बोकेटाइन जनरेट करेगा। यानी नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे कार्बोकेटाइन फॉर्म हो जाएगा और ये आ जाएगा हमारे पास दिस। अब H को नहीं लिख रहा मैं, पॉजिटिव। अब ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होता है OH, तो इसका पैरा ये रहा, ठीक है। वैसे कुछ भी हो जाए, ठीक है, ये इस पोजीशन के बगल में चाहे इधर या इधर ही अटैक करेगा। तो बस मैंने ये डिसाइड किया स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से ये ज्यादा फिट है, तो इसीलिए मैं इसको इसके ऊपर अटैक कराऊंगा इस इलेक्ट्रोफाइल को, और यहाँ पे एक रिंग बन जाएगी। रिंग का साइज गिनती कर लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, एक पांच मेंबर की रिंग जाके जुड़ जाएगी। यहाँ पे एक फाइव मेंबर की रिंग आप जोड़ दो, ये फाइव मेंबर की रिंग हमने अटैच कर दी। फाइव मेंबर की रिंग इसके जस्ट बगल का कार्बन के ऊपर मिथाइल लगा रहेगा और इसके रिस्पेक्ट में पैरा पोजीशन पे OH लगा हुआ रहेगा। आप देख लो इसमें से जो भी कहानी आ जाए वो हमारा आंसर हो जाएगा। ये रहा फोर्थ, हमने कैच कर लिया, फोर्थ डायरेक्ट जो हमने बनाया वही है। नेक्स्ट प्रोसीड करते हैं थर्ड क्वेश्चन के लिए। The major product of the following reaction is, again ये वही केस आ गया, एडिशन रिएक्शन है। अच्छा, लेकिन ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, रिंग एक्सपेंशन का केस है, it's a very nice concept, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो मैं पहले इसको क्लीन करता हूँ। हाँ क्लीन हो गया। अब देखो करना क्या है, है तो वही तरीका भाई, इसमें कार्बोकेटाइन मैकेनिज्म होना है तो होना है। अब इसमें पहले हम स्टेप वाइज नहीं जाओगे तो इसमें गड़बड़ हो जाएगा। ये क्लियर दिख रहा है, कार्बोकेटाइन का केस बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन जनरेट करता है क्योंकि उसमें रीअरेंजमेंट होता है, मिथाइल शिफ्ट, हाइड्राइड शिफ्ट और रिंग एक्सपेंशन। तो ये क्वेश्चन रिंग एक्सपेंशन का है। देखो डबल बॉन्ड सी एच टू है तो पहला H प्लस आएगा, वो H प्लस किसका है तो C L, H C L से H प्लस आया है, ये कार्बोकेटाइन जनरेट करेगा, ये H प्लस के ऊपर अटैच हो गया। तो यहाँ से हमारे पास आ गया और ये लग गया सी एच थ्री और इसके टूटते के साथ ही इसके ऊपर आ गया पॉजिटिव और इधर आ गया सी एच थ्री। अब ये फाइव मेंबर के बगल वाले कार्बन में पॉजिटिव है, कभी भी यही केस होता है, रिंग के बगल में पॉजिटिव होना चाहिए तो रिंग एक्सपेंशन होगा। तो यहाँ से अब ये रिंग एक्सपेंड होगी, यानी अब ये बॉन्ड मैं ग्रीन कलर यूज कर लेता हूँ इसको समझाने के लिए। ये बॉन्ड यहाँ से टूटेगा, जैसे ये टूटा इसके ऊपर आया प्लस और इसके ऊपर आया माइनस। अब ये माइनस जाके इस प्लस के साथ बॉन्ड बनाएगा, जैसे कि ये फॉर्म हो जाएगा। एक सिक्स मेंबर की रिंग तो थी ही, इधर से ये इधर एक और ये कार्बन, इस पे दो मिथाइल लगे हुए हैं और इस कार्बन के साथ इधर का ये जो कार्बन जो पहले इसके साथ अटैच था, अब ये इसके साथ अटैच हो गया और यहाँ पे पॉजिटिव आ गया। अब आप गिनती कर लो, one two three four five six, छह मेंबर की रिंग बन गई। तो यहाँ से हम छह मेंबर की रिंग बना लेते हैं। ये आ गया सिक्स मेंबर की रिंग पॉजिटिव, देखो यहाँ से सिक्स मेंबर की रिंग से वन टू सेकेंड पोजीशन पे पॉजिटिव और उसके बाद दो मिथाइल लगे हुए हैं, ये एक सी एस थ्री और ये दूसरा सी एस थ्री। तो अभी भी ये रुकने वाला नहीं है क्योंकि ये जो कार्बोकैटायन है यहाँ से मिथाइल shift होके थ्री डिग्री में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसके बाद अब फिर से मिथाइल shift होगा, वन टू मिथाइल shift, यानी अब ये मिथाइल यहाँ पे जाएगा, ये यहाँ से उसी तरह से टूटेगा और मिथाइल वहाँ पे जाएगा। और जैसे ही मिथाइल वहाँ पे जाएगा तो मिथाइल के वहाँ पे जाने के बाद अब की बार ये स्टेबल, इसीलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन हो गया, मतलब अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं इसमें। ये सी एस थ्री और ये सी एस थ्री और यहाँ पे आ गया पॉजिटिव। बस अब जो सी एल माइनस वेट कर रहा है इसमें, that C L minus will attack over here, ठीक है, और प्रोडक्ट हमें मिल जाएगा। तो अब देख लेते हैं हमारे अकॉर्डिंग ये, ये ऑप्शन करेक्ट है। सेकेंड मिल गया, सिक्स मेंबर से सिक्स मेंबर फ्यूज्ड है, दो सी एच थ्री है, अरे नहीं नहीं इसमें एक ही पे दोनों सी एच थ्री लगा दिए, एक मिनट एक minute, we have to make a correction, अरे ये गड़बड़ हो गया, हम्म, एक मिनट, जस्ट अ मिनट। तो इसमें हम बेस्ट, uh, सेकेंड मार्क करेंगे क्योंकि हमने जो बनाया है वो दिया हुआ नहीं है, ठीक है। देखो हमने जो बनाया है वो दिया हुआ ऑप्शन ही नहीं है, होना तो ये ऑप्शन चाहिए था सी एस थ्री और यहाँ लगना चाहिए था सी एल, इसने दिया नहीं है। तो अब ये जो इसके एक स्टेप पहले चले जाते हैं, ये भी एक कार्बोकैटायन बना था, इससे भी कुछ प्रोडक्ट आएगा, तो इसमें आप सी एल माइनस का अटैक करा दो इस पोजीशन पे, तो इस एक कार्बन पे दो सी एस थ्री और एक पे सी एल लग जाएगा, यानी तब सेकंड आ जाएगा। वही मैंने वेरीफाई किया, देखो ये तो हट गया, ये हट गया, फाइव मेंबर रिंग दिया हुआ है, रिंग एक्सपेंशन कराया नहीं, अब ये दोनों बच गए, इसमें ये थोड़ा बहुत बनेगा, दूसरा तो उससे बिल्कुल उलट बन रहा है। तो आई ये प्रोडक्ट और ये प्रोडक्ट, अगर ये दोनों ऑप्शन में होते तो हम इसको मार्क करते, अब ये है नहीं तो इसीलिए हमने इसी पॉजिटिव पे सी एल को अटैच किया। आते हैं नेक्स्ट, अगला केस है the major product of the following reaction is. इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट, देखो ये एल्काइन का फेमस मेथड ऑफ प्रिपरेशन है, मैं बताता हूँ क्या कॉन्सेप्ट होता है। हमारे पास विस डायोल होता है, विस, अ, डाइहेलाइड, तो यहाँ पे विस डाइहेलाइड लिया गया है, अगल बगल पे बी आर। तो देखो सिंपल सा है, कहानी समझना है हमें। इसमें एच को ऐसे करके लिखता हूँ क्योंकि मुझे जरूरत है, और इस एच को भी ऐसे करके लिखता हूँ। जब आप अल्कोहलिक के ओ एच लोगे तो alcoholic K O H is known to create double bond, पहली बार एलिमिनेशन कराएगा ई टू एलिमिनेशन, और पहला डबल बॉन्ड जनरेट करेगा। लेकिन इसके बाद एक बार और एलिमिनेशन कराना इसके बस की बात नहीं है। तो यहाँ से सिर्फ ये आ चुका है हमारे पास, ये सी एच और एच आ चुका है। अब इसके बाद एलिमिनेशन कराना इसके बस की बात नहीं है, तो हमें इससे भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए होता है जो कि N A N H two आ जाता है।
NH2 माइनस बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस है, तो अब NH2 माइनस सेकेंड स्टेप का एलिमिनेशन कराएगा और सेकेंड स्टेप के एलिमिनेशन के बाद हमें अल्काइन मिल जाएगा, C triple bond C H, this is the product. ठीक है, ये आ गया, fourth option is correct. Now next fifth question पे आते हैं। Which one of the following alkene when treated with HCl yields major product, uh, yields uh, majorly an anti Markovnikov product. कह रहा है कि किसको हम करेंगे तो वो anti Markovnikov product majorly form करेगा। तो देखो इसके लिए एक ही कॉन्सेप्ट है, आपको ये वेरीफाई करना होगा मार्कोनिकॉव के लिए। मार्कोनिकॉव में देखो होता क्या है, H प्लस और Cl माइनस में H प्लस उस कार्बन पे जाता है जिस पे ज्यादा हाइड्रोजन है, यानी इस पे गया, इस केस में H प्लस इस पे जाना चाहिए अगर मार्कोनिकॉव होगा तो, यानी इस पे इस पे ही जाना चाहिए। तो इसके जाने के लिए इसके प्लस H प्लस के यहाँ जाने के लिए इसके ऊपर माइनस और इसके ऊपर प्लस ज्यादा स्टेबल होना चाहिए, यही कहानी है। तो हमें बस ये देखना है कि किस केस में यहाँ पे प्लस अनस्टेबल है। तो यहाँ पे तो प्लस बहुत ज्यादा स्टेबल है क्योंकि इसका प्लस आर लग रहा है, रेजोनेंस से इसको स्टेबलाइज कर देगा। यहाँ पे भी स्टेबल है क्योंकि इसका लोन पेयर का रेजोनेंस हो रहा है। यहाँ पे भी स्टेबल है प्लस क्योंकि अगेन नाइट्रोजन के पास जो लोन पेयर है वो उसको स्टेबलाइज कर रहा है। लेकिन यहाँ पे प्लस हाईली अनस्टेबल है क्योंकि इसका माइनस आई लग रहा है, इसके पास कोई लोन पेयर नहीं है और C F three minus I show करेगा और माइनस आई के कारण इसके ऊपर प्लस के ऊपर और प्लस डेवलप करेगा, तो इसको हाईली अनस्टेबल बना रहा है। ठीक है, फोर्थ वाला केस हाईली अनस्टेबल हो गया। तो भाई स्टार्ट करते हैं हम इस क्वेश्चन को। ठीक है, यानी फोर्थ वाले में एंटी मार्कोनिकॉव होगा और इसका जो प्रोडक्ट आएगा वो ये आएगा। जब आप इसको H प्लस से ट्रीट करोगे, H प्लस से, तो ये इधर और ये इस पे अटैक करके पॉजिटिव इससे दूर भागेगा, यानी C F three C H two C H two और ये पॉजिटिव आएगा। और इसके बाद सी एल माइनस का अटैक होगा इसके ऊपर और ये आ जाएगा C F three C H two C H two C L, ये आ जाएगा हमारे पास प्रोडक्ट। तो ये इसका फोर्थ ऑप्शन हो गया, इसमें एंटी मार्कोनिकॉव, अच्छा मैंने, हाँ ठीक है, एंटी मार्कोनिकॉव एडिशन करा दिया। Now the major product of the following reaction is, इसको D C L one equivalent से ट्रीट किया है एंड उसके बाद फॉलोड बाय डी आई। तो इसमें बस मार्कोनिकॉव एडिशन कराना है दो बार। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। जैसे पहले आप यहाँ से स्टार्ट कर दो, ठीक है, तो मार्कोनिकॉव के अकॉर्डिंग ड्यूटेरियम इसका भाई है H प्लस का, तो D प्लस है और Cl माइनस है, तो D प्लस चला जाएगा इसके ऊपर जिस पे ज़्यादा हाइड्रोजन है, Cl इसके ऊपर। तो पहली, पहले स्टेप के बाद ये आ जाएगा C हमारे पास इसके ऊपर लगा रहेगा C L double bond C H और इसके ऊपर लग, लग जाएगा एक डी। उसके बाद फिर से डी आई आप लगा रहे हो तो इसका मतलब फिर से एक और इक्विवेलेंट, ठीक है, यानी एक बार और मार्कोनिकॉव कराएंगे तो फिर से D प्लस आई माइनस, तो D जिस पे ज्यादा हाइड्रोजन है उसके ऊपर चला जाएगा, तो फिर से D इसके ऊपर और I इसके ऊपर जाएगा, यानी एक बार और एडिशन रिएक्शन डबल बॉन्ड को ब्रेक करके करा देना है आपको, और ये सी एच और इस पे दो D लग जाएगा। तो जो ऑप्शन आ जाए एंड में, और ये fourth option is correct. Next seventh question पे आते हैं। The major product obtained by the following reaction are, ये है के, अच्छा टर्शियरी ब्यूटॉक्साइड है के ओ। अब मैं पहले टर्शियरी ब्यूटॉक्साइड, ब्यूटॉक्साइड की कहानी बताता हूँ और उसके बाद फॉलोड बाय ओजोनोलिसिस कराया इसने। खैर इस केस में इसकी ज़रूरत नहीं है कि मैं पूरी कहानी बताऊं, वैसे मैं बता देता हूं टर्शियरी ब्यूटॉक्साइड की कहानी क्या होती है। मान लो आपको एलिमिनेशन कराना है, सी आपको पता है बीटा एलिमिनेशन में ऑलवेज बीटा हाइड्रोजन हटता है, ओके, ऑलवेज बीटा, ये अल्फा हुआ, इसके बगल वाला बीटा है, तो दो बीटा है यहाँ पे, ये बीटा वन नाम दे देते हैं इसको बीटा टू। तो अगर नॉर्मल जैसे आपको सिर्फ लिखा हुआ है अल्कोहलिक के ओ एच, तो इसका मतलब होता है कि ये छोटे छोटे अल्कोहल हैं, लाइक इथाइल अल्कोहल, EtOH होगा, इथाइल अल्कोहल होगा या मिथाइल अल्कोहल होगा, छोटे छोटे अल्कोहल हैं। तो इस केस में अगर ये सारे अल्कोहल हैं, छोटे वाले अल्कोहल, ठीक है, तो ये ऑलवेज एलिमिनेशन इसके थ्रू कराएंगे ऑलवेज। और इस केस में जो प्रोडक्ट आएगा वो स्टेबल वाला प्रोडक्ट आता है, ये स्टेबल है, मोर सब्सटीट्यूटेड है या ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन है, जो आप कह लो। लेकिन जैसे ही आप टर्शियरी ब्यूटॉक्साइड लोगे तो ये बहुत भारी भरकम है। टर्शियरी ब्यूटॉक्साइड ये होता है, इसको कहते हैं बहुत बल्कि बेस है, तीन ओ पे माइनस ये और के, यही यहाँ पे ले रखा है। तो जब ये भारी भरकम अगर आप बेस लोगे तो ये इस पे अटैक नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये स्टेरिकली मोर हिंडर्ड हाइड्रोजन है, तो इसका अटैक इसी पे होगा क्योंकि इस हाइड्रोजन के चारों तरफ स्टेरिक हिंड्रेंस कम है। उस केस में एलिमिनेशन इसका होगा और ये हॉफमैन्स प्रोडक्ट मेजर आ जाएगा। वो ज़्यादा स्टेबल को हम सेटजफ कहते हैं और लेस स्टेबल को हम हॉफमैन्स कहते हैं, तो ये मेजर आएगा। तो इसलिए ऑलवेज ध्यान रखना, टर्शियरी ब्यूटॉक्साइड आ जाए, ये आ जाए तो सेटजफ मेजर आएगा। ऑल्दो इस क्वेश्चन के लिए जरूरत नहीं है, और ये अगर होगा तो इस केस में एलिमिन हॉफमैन्स मेजर आएगा, हॉफमैन्स मेजर आएगा। अब आते हैं इस केस में, भाई एलिमिनेशन तो तय है, होना है। अब यहाँ पे भी H है बीटा, देखो ये Br जिस पे लगा हुआ है वो अल्फा कार्बन, ये रहा एक बीटा वन और ये रहा दूसरा बीटा टू, दोनों जगह हाइड्रोजन है। किस हाइड्रोजन को हटा के हम एलिमिनेशन कराएं, मतलब ये है कि एलिमिनेशन ऐसे ऐसे एच बी आर को निकालें या एलिमिनेशन में ऐसे एच बी आर को निकालें। तो भाई स्टेरिक हिंड्रेंस तो बराबर ही है दोनों जगह, कोई चक्कर नहीं है। तो आप उस हाइड्रोजन को हटाओ जिसको हटाने के बाद स्टेबल एल्कीन बनता हो। तो इसीलिए O माइनस और K प्लस है, ये एलिमिनेशन में इसको हटाएगा, ये इसको हटाएगा, ये इधर बॉन्ड बनाएगा और ये भाग गया।
ठीक है, तो इस एरो के अकॉर्डिंग होगा। ओके, तो जब आप इस एरो के अकॉर्डिंग कराओगे, H को, ये H को हटा रहा है और ये और ये, तो यहाँ पे जो एल्कीन बनेगा वो ये फॉर्म हो जाएगा, यानी यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड। इसका रीजन सिंपल सा है क्योंकि यहाँ पे रेजोनेंस होगा, पाई सिग्मा पाई। तो एल्कीन हमने ढूंढ लिया। अब उसके बाद रिडक्टिव ओजोनोलिसिस कराई है, तो रिडक्टिव ओजोनोलिसिस सिंपल, इसको काट दो आप एकदम ऑलवेज, जहां जहां डबल बॉन्ड चुन चुन के काटो उसे, इसको काटो। अब कटा हुआ पार्ट कैसे दिखेगा, ये कटा हुआ पार्ट आ गया, ये जुड़ा हुआ है, जुड़ा हुआ है, जुड़ा हुआ है, फिर इधर ये कट गया, और इधर से ये कटा हुआ पार्ट फिर इधर आया, फिर ये कटा हुआ पार्ट आ गया। देखो इसी को अटैच कर दोगे तो ऊपर वाला मॉलिक्यूल आएगा, और हर कटे हुए पार्ट पे आप ऑक्सीजन लगा दो। बस आप देख लो ये एल्डिहाइड बन गया, एल्डिहाइड बन गया, तो एक दो तीन चार, चार कार्बन के दोनों साइड में एल्डिहाइड, तो चार कार्बन के दोनों एंड, एक दो तीन चार, एक तो ये आ गया और दूसरा है ये C H O, C H O, बिल्कुल सही, पहला ऑप्शन करेक्ट मैच कर गया। तो ये स्टोरी थी क्वेश्चन नंबर सेवन में। आते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ पे। ये तो रिपीटेड कॉन्सेप्ट है फिर से जो मैंने बताया था, क्लोरीन वाटर, जो पहले मैंने बी आर टू और वाटर का बताया था ना, तो वही सी एल टू वाटर में आप अप्लाई करो। सी एल टू वाटर में आप कह दोगे कि भाई सी एल प्लस, पहले तो क्लोरीन प्लस जाता है, उसके बाद सॉल्वेंट से ओ एच माइनस आ जाएगा, जो पहला ही क्वेश्चन हमने कॉन्सेप्ट समझा था। इसका एडिशन होगा मार्कोनिकॉव से। तो मार्कोनिकॉव में जितने भी पॉजिटिव स्पीशीज है वो एच प्लस के भाई माने जाते हैं। तो जैसे हम क्या कहते हैं कि हाइड्रोजन किस पे जाएगा, जिस पे ज़्यादा हाइड्रोजन ऑलरेडी है, तो वैसे ही इसका भाई होने के कारण सी एल उस पे जाएगा जिस पे ज़्यादा हाइड्रोजन है। तो सी एल इस पे आएगा, तो बाकी रह गया जो ओ एच माइनस नेगेटिव आयन वो इस पे जाएगा, और इसमें आप अटैच करो और देखो क्या प्रोडक्ट आ रहा है। हम्म, ये आ गया पहला ऑप्शन करेक्ट, तो first is the correct option. Next हम आते हैं नाइन्थ पे, two but two ene on reaction with alkaline K M N O four at elevated temperature followed by acidification. देखो ये हॉट के एम एन ओ फोर का रिएक्शन है, देख के ही पता चल रहा है। तो इसकी पूरी कहानी मैं समझाता हूँ, तो पहले मैं क्लीन कर लेता हूँ। तो आप देखते हैं पूरी स्टोरी मैं बताता हूँ। देखो अगर कोल्ड के एम एन ओ फोर है, कोल्ड अल्कलाइन के एम एन ओ फोर, तो भाई सीधी सी बात है वो बेयर्स रिएजेंट कहा जाता है। तो यही अल्कलाइन अगर सिर्फ रह जाता, आगे ये सब नहीं रहता एलिवेटेड टेम्परेचर एसिडिफिकेशन, तो, तो ये कोल्ड अल्कलाइन के एम एन ओ फोर वाला रिएक्शन है। इसमें कुछ नहीं करना होता है, बस डबल बॉन्ड को हटाओ और दो ओ एच सेम साइड से जोड़ दो, चाहे कहीं पे भी डबल बॉन्ड, मान लो ऐसा आ जाए, ऐसा कॉम्प्लेक्स केस दे दे, तो कुछ नहीं, आपको बस डबल बॉन्ड को हटा के कोल्ड अगर हो, कोल्ड अल्कलाइन के एम एन ओ फोर, तो बस यही करना, कुछ नहीं करना, डबल बॉन्ड को ब्रेक करो तो दो बॉन्ड इसके खाली होंगे, ओ एच ओ एच जोड़ देना है, बस खत्म कहानी। ये आ गया हमारे पास। अब अगर हॉट होता है तो क्या होता है, तो देखो hot K M N O four is similar to oxidative ozonolysis. Okay, तो ये ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस के सिमिलर है। तो पहले ब्यूट टू इन का स्ट्रक्चर बनाते हैं, C H three C H double bond C H and C H three. तो आप समझो कि इसको ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस करा है। तो पहला स्टेप ये है कि इसको काट के अलग करो। काट के जैसे ही आप अलग करोगे तो ये आ जाएगा दिस एंड दिस, और उसके बाद जोड़ दो ऑक्सीजन। तो ये हुआ प्रोडक्ट रिडक्टिव ओजोनोलिसिस का, यानी इसके साथ जिंक हो या कार्बन डाइसल्फाइड, जैसे ये मिथाइल सल्फाइड लिया था, डाई मिथाइल सल्फाइड लिया था, तो ये सब रिडक्टिव की पहचान होती है। तो यहाँ पे पहले हमने रिडक्टिव ओजोनोलिसिस का ये प्रोडक्ट आया, उसके बाद ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में जो एल्डिहाइड होता है इसको हम ऑक्सीडाइज करके कार्बोक्सिलिक एसिड बना देते हैं, यानी इसमें ये एल्डिहाइड ग्रुप फर्दर ऑक्सीडाइज होकर कार्बोक्सिलिक एसिड देगा। और यही हॉट के एम एन ओ फोर के केस में भी होता है, यानी आप ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस कराओ या हॉट के एम एन ओ फोर, दोनों सेम कहानी है। तो इसीलिए हमें दो मॉलिक्यूल मिल गए एसिटिक एसिड के, यानी थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट इस केस में है। नेक्स्ट आते हैं टेंथ क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है इसका। इसमें क्या है, अ कंपाउंड ए, इसको ए जी टू ओ से ट्रीट कर रहे हैं तो ये पीपीटी दे रहा है, और एच जी टू प्लस और एच प्लस। अच्छा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका पूरी स्टोरी मैं बताता हूँ आपको। देखो स्टोरी क्या है इसकी, टर्मिनल एल्काइन, देखो दो तरह के एल्काइन, पहले टर्मिनल की पहचान क्या है। टर्मिनल का मतलब होता है जिसमें ट्रिपल बॉन्ड वाले कार्बन से जुड़ा हुआ एक हाइड्रोजन हो, ये टर्मिनल हो गया। और नॉन टर्मिनल का मतलब है जिसमें ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन नहीं है। तो जो टर्मिनल वाले हैं, ये जो हाइड्रोजन होता है ये एसिडिक, एक डिसेंट एसिडिटी होल्ड करता है, ये एसिडिक है, ओके। तो इसी एसिडिक हाइड्रोजन के कॉरस्पॉन्डिंग टर्मिनल वाले एल्काइन कुछ टेस्ट देते हैं। वो क्या टेस्ट है मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ, R C triple bond C H. देखो पहला चीज है, इसको अगर आप एक्टिव मेटल से, यानी एक्टिव मेटल कहते हैं एस ब्लॉक के मेटल को, सोडियम पोटेशियम एक्सेट्रा, इससे अगर आप ट्रीट कर दोगे तो यह हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा, उस हाइड्रोजन को ये हटा देगा, Na प्लस जाके उसकी जगह बैठ जाएगा with the release of half H two. ये पहला टर्मिनल हाइड्रोजन की पहचान है। दूसरा N A N H two आप ले लो, बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस, इसको मैंने अभी कुछ देर पहले अल्कोहलिक के ओ एच सिर्फ एक स्टेप में एलिमिनेशन करा पाता है, उसके बाद कराना होता है तो हमें एन ए एन एच टू को यूज करना पड़ता है क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग बेस है। ये मैंने यूज किया था एक क्वेश्चन में। तो ये अब आएगा तो ये क्या करेगा, N H two minus strong base होने के कारण इस एच प्लस को हटा के अमोनिया बना देगा, और अब उस कार्बन पे फिर से माइनस आ गया जिसके बगल में जाके Na प्लस बैठ जाएगा। तो दूसरा ये टेस्ट है कि एन एन एच टू के साथ ये अमोनिया गैस रिलीज करता है, एक्टिव मेटल के साथ एच टू रिलीज करता है। तीसरा जो अभी यूज किया गया है ये टॉलेंस है, ध्यान रखना, इसको कायदे से ऐसे लिखा जाता है theory में कि हमारे पास ए जी एन ओ थ्री लिया हमने और अमोनिकल A G N O three N H four O H में, तो कहने का मतलब है सिल्वर होना चाहिए, तो इसने सिल्वर का ही एक सॉल्ट लिया हुआ है। तो जब आप ये लोगे ना तो ये फॉर्म कर देगा R C triple bond C, इसकी जगह ए जी आ जाएगा और ये व्हाइट कलर का पीपीटी होता है, प्रेसिपिटेट होता है। और यही नहीं, एक और इसका फेमस टेस्ट है, अगर आप इसको C U two C L two और एन एच फोर ओ एच या C U C L N H four O H जो आप कह लो, इससे आप ट्रीट करोगे तो R C triple bond C यहाँ पे कॉपर लग जाएगा और ये रेड कलर का पीपीटी देगा। तो इतने टर्मिनल अल्काइन के टेस्ट हैं। तो देखो पहले इसको देखते ही कभी भी सिल्वर आता है एरो पे तो मैं समझ जाता हूँ, चाहे तो ए, आ, ये टॉलेंस टेस्ट होगा जो कि एल्डिहाइड का टेस्ट है या टर्मिनल अल्काइन का होगा। उसके बाद मेरी नज़र इस पे पड़ गई तो इसको देखते ही मैं समझ गया कि अब पानी एडिशन करना है, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड में कोई भी ट्रिपल बॉन्ड है इसमें पानी ऐड करने का ये एक तरीका होता है कि इसको हम एच जी एस ओ फोर और H two S O four से ट्रीट कर दें तो इसमें वाटर का एडिशन हो जाएगा और वाटर के एडिशन के बाद मार्कोनिकॉव एडिशन होता है। ये मार्कोनिकॉव एडिशन हमने करा दिया, इसके ऊपर लगा OH पानी का और इसके ऊपर लगा H पानी का। इसके बाद ये टाउटोमराइज होगा, इट हैज टू टाउटोमराइज, जगह नहीं है मैं ऊपर कर देता हूँ। ये टाउटोमराइज होके बन जाएगा R C double bond O C H three. बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, मतलब मेंस में भी अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो इसका मतलब ए में ट्रिपल बॉन्ड तो तय हो चुका है क्योंकि दो दो प्रॉपर्टी ट्रिपल बॉन्ड की दी हुई है। अब हम आते हैं, पता करते हैं कि कौन सा ट्रिपल बॉन्ड वाला है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, इनमें से क्या लेना है। इतना तो पता चल गया कि टर्मिनल अल्काइन है, तो मैं मान लेता हूं कि लेट जो कंपाउंड हमें फाइंड करना है उसका फॉर्मूला कुछ इस तरह से है, R C triple bond C H. देखो सी एच रखना मेरी मजबूरी है क्योंकि इसने एक टेस्ट दे दिया है सिल्वर वाला, तो इसका मतलब टर्मिनल अल्काइन रखना है। अब मैं इस चेन में प्रोसीड कर रहा हूँ। जब मैं इसको ट्रीट करूंगा H G two plus and H plus, H G two plus H plus इसी का नाम है, ये एच टू एस ओ फोर है, तो इस एच प्लस हटा दोगे तो मतलब ये यहाँ से एच प्लस आ रहा है और इसे सल्फेट हटा दो तो एच जी टू प्लस आएगा। तो इसे मार्कोनिकॉव एडिशन ऑफ वाटर करा दो, तो ये मार्कोनिकॉव एडिशन ऑफ वाटर मैंने करा दिया, सी एच एक एच लग गया और उसके बाद इसको टाउटोमराइज करा देना है। टाउटोमराइज कराओगे C double bond O C H three आ जाएगा। देखो ये सब कॉन्सेप्ट जैसे टाउटोमराइजेशन नहीं पता है तो आप जरूर देख लो एक बार। अब ये आ गया, तो ये हमारे पास बी आ चुका है, दिस इज बी। अब बी को कह रहा है कि N A B H four से ट्रीट किया हमने, N A B H four reducing agent है, ये इसको रिड्यूस करके अल्कोहल में, रिड्यूसिंग एजेंट में सिंपल होता है, देखो एच एच जोड़ देना है, एच और एच, ये इधर लगेगा ये इधर लगेगा, तो रिड्यूसिंग एजेंट एच एच जोड़ दिया और ये बन जाएगा R C O H C H and C H three. ये हमारे पास आ गया अल्कोहल। अब इसके बाद क्या कह रहे हैं, Z N C L two and H C L, Lucas test.
Z N C L two and H C L है, ये लुकास टेस्ट है। तो लुकास टेस्ट, इसका मतलब जो अल्कोहल होना चाहिए it should be two degree alcohol, क्योंकि पाँच मिनट में टू डिग्री ही अल्कोहल लुकास टेस्ट देता है। तो बाई चांस ये टू डिग्री ही अल्कोहल बना, यानी ये इस फॉर्मेट का होना चाहिए, यानी इस फॉर्मेट का अल्काइन होना चाहिए। अब ढूंढ लो कि इस फॉर्मेट का कौन है, ये दिख गया, ये चेक कर लो, टर्मिनल वाला है और इधर एक अल्काइल लगा हुआ है सी एस थ्री के फॉर्म में, बाकी कोई मैच नहीं कर रहा है। तो this is for the today, इसमें यही था hydrocarbon में। Okay, thank you.